इस्राइली सेना इससमें दो फ्रंट पर जंग लड़ रही है। लेकिन इन सब अटकलों और दावों के बावजूद भी हिजबुल्ला के हमलों में कोई कमी नहीं आई है और हिजबुल्ला लगातार हमला कर IDF की नाक में दम कर रहा है। अब हिजबुल्ला ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें लेबनान फिलिस्तीन सीमा पर मौझूद इसराइली खेरबाद मार मिलिटरी बेस पर बड़ा हमला किया है। वीडियो में देखा जा सकता है कि एक ड्रोन दूर से उडान भरता हुआ आता है और सैन बेस से टकरा कर फट जाता है। इसके साथ ही हिजबुला ने दो और सैन बेस पर किये गए अपने ओपरेशन के फुटेज जारी किये हैं। जिसमें बैयाद बलीडा मिलिटरी साइट पर किया गया हमला है। वहीं मेरोन बेस पर हवाई सर्वे और गुछ ऑपरेशन से जुड़ी इमारतों पर हमले का वीडियो भी रिलीस किया है। हिजबुला ने इन सभी सैन निचौकियों पर हमला किया है। हिजबुला ने बताया कि ये ऑपरेशन फिलिस्तीन के लोगों और उनकी बहादुरी के समर्थन में किया गया था। साथ ही लेबनानी शोहर जुआया में इस्राइली सेना द्वारा किये गए हमले और हत्या का जवाब भी था। हिजबुला के इस वीडियो में साफ दिख रहा है कि कैसे एक लॉंचर में कई रॉकेट भर कर उसने एक के बाद एक फायर किया जा रहा है। इतना ही नहीं हिजबुला ने पश्चिमी ब्रिगेट की तोखाना बटालियन की मुख्याले पर भी हमला किया है। अपने इस तीसरे ओप्रेशन का वीडियो भी हिजबुला ने जारी किया है। जिसमें इसके कमांड सेंटर और खिर्बत मार मिलिटरी बेस में अधिकारीयों और सैनिकों को निशाना बनाये गया। हिजबुला लडाकों ने हमलावर्ड ड्रोनों का एक दस्ता लॉंच किया जिसने बेस के कुछ हिस्सों को नश्ट कर दिया और वहां आग लग गई। साथ ही कई सैनिक घायन। इसराइली सैनिकों द्वारा उपयोग किया जाने वाला एक कंटेनर रूम को भी इजबुला ने निशाना बनाया। इस हमले के लिए पहले उसने टोही ड्रोन की मदद से इलाके की निगरानी की और लक्ष का पता लगने के बाद में ड्रोन से निशाना बनाया। ये पहली बार नहीं है जब हिजबुला ने ऐसा हमला किया हूँ। हाली में हिजबुला ने एक वीडियो जारी किया जिसमें कीरियट शमोना, कफार सोल्ड और मारगेलियट सेटल्मेंट्स पर बड़ा हमला करने का दावा किया गया था। इसके साथ ही इसराइली हमले में मारे गए अपने सीनियर कमांडर तालेब अब्दुला की मौट से बौकलाये हिजबुला ने इसराइल पर अब तक का सबसे बड़ा हमला किया। इस हमले में इसराइल ने गोलान हैट सहेट 15 इसराइली ठिकानों को निशाना बनाया है। इसके लिए करीब 150 रॉकेट और 30 स्वी स्पोटक ड्रोन का इस्तमाल किया गया और इस हमले में कम से कम दो लोग घायल हो गए। हिजबुला के रॉकेट और ड्रोन ने इसराइली सेना के 9 ठिकानों को निशाना बनाया है। इससे पहले भी हिजबुला ने इसराइल पर करीब 200 से जादा रॉकेट दागे थे। हुआ है झाल झाल